नमस्कार, Dainik Shiv Times में आप सबका स्वागत है। आज के दौर की अगर बात करें तो हर कोई चाहता है हम सुंदर और आकर्षक दिखें। लोग कई लाखों रुपए खर्च कर देते हैं और ये चीज़ें टेक्निक्स जो है बाहर दिल्ली जैसे बड़े-बड़े शहरों में देखने को मिल रही थी, पर अब आपके अपने Jammu शहर में ये अब सुविधाएं आपको उपलब्ध होंगी। यानी कि बताना चाहेंगे आपको इस समय Cosmo weave centre में हम मौजूद हैं, जहां पर हेयर से लेकर skin तक के सारे ट्रीटमेंट्स होंगे, ट्रांसप्लांटेशन होगी, साथ ही साथ रिस्टोरेशन भी। Skin को लेकर जितनी भी प्रॉब्लम है वो सारी आपको अंडर वन रूफ आपकी हल होने जा रही है। इस समय हमारे साथ मौजूद है डॉक्टर मुबशिर, अ, मुबशिर मशकूर मीर, जो चीफ कंसल्टेंट है। ये जानते हैं इनसे कि Jammu वासियों के लिए क्या लेकर आए और साथ ही साथ ये असिस्टेंट प्रोफेसर एसकॉम के हैं। चलिए जानते हैं इनसे। डॉक्टर साहब, सबसे पहले आपका बहुत बहुत स्वागत है।
Thank you ma'am, thank you.
Doctor साहब, क्या कंसेप्ट आया कि बाहर की राज्यों में देखना पड़ता था और हम लोग भी देखते थे कि बाहर ऐसी ऐसी टेक्नोलॉजी है कि पता नहीं चलता इंसान का कब चेहरा और ज़्यादा सुंदर और आकर्षित होता है। और ख़ास करके आज के दौर में जो बालों की प्रॉब्लम है, छोटे बच्चों से लेकर बड़ों तक हेयर फॉल की प्रॉब्लम है, कई सारी ऐसी, अ, प्रॉब्लम है जो लोगों को आ रही है, पर उन्हें कहीं, अ, मतलब प्लेटफॉर्म नहीं मिलता जिसके माध्यम से वो इस चीज़ों का इलाज करा सकें। आप क्या क्या लेकर आए हैं Jammu वासियों के लिए?
जी मैम, बेसिकली एक कॉम्प्रिहेंसिव सेंटर है जहाँ पे skin को और हेयर के रिलेटेड जो भी मेडिकल ट्रीटमेंट है और जो एडवांस्ड प्रोसीजरल मोडेलिटीज़ हैं वो सब कुछ हमने कोशिश की है कि अंडर वन रूफ उनको लाया जाए।
जी,
और Jammu में एक नया
ये पहला सेंटर है शायद Jammu में।
हाँ, मतलब कि जो भी हमने जो चीज़ें लाई हैं उनमें बहुत सारी चीज़ें हम यहाँ पायनियर कर रहे हैं Jammu सिटी में। तो इसमें बायो पीआरपी है या जीएफसी थेरेपी है हेयर लॉस के लिए, उसके बाद जो लेटेस्ट फ्यू हेयर ट्रांसप्लांट है वो लाया है, उसके बाद skin के रिलेटेड बहुत सारी एडवांस ट्रीटमेंट्स हैं जिसमें केमिकल पीलिंग, बोटॉक्स, फिलर्स और हाइड्राफेशियल्स, हाँ, सभी का जो एक एंटी एजिंग के जो भी एडवांस मोडेलिटीज़ हैं वो सबको लाने की कोशिश की है।
एंटी एजिंग वगैरह।
उसके अलावा साथ ही साथ में जो मेडिकल ट्रीटमेंट इसके साथ चाहिए होता है वो सब भी यहाँ पे अवेलेबल है और प्रोसीजर्स तो ऑब्वियसली हैं ही।
हम्म। डॉक्टर साहब, अ, क्या लगता है आपको अभी जब से आपने ये ओपन किया क्या रिस्पांस मिल रहा है लोगों का?
जी हाँ, बहुत अच्छा रिस्पांस है और लोगों को जैसे जैसे पता चल रहा है तो वो ये सभी फैसिलिटीज़ अवेल भी कर रहे हैं, तो अभी तक काफ़ी अच्छा रहा है टचवुड।
जी जी, क्योंकि Jammu में देखा जाए तो पहली बार ये ऐसा, अ, सेंटर खुल, खुला है, अ, जो कि लोग यहाँ पर आके अगर अपनी बालों की समस्या, skin की समस्या है, तो सर एक चीज़ और रहती है मोस्टली कि लोगों को लगता है कि जब भी इस तरह की चीज़ें करवानी हो, हेयर ट्रांसप्लांट कराना या skin के रिलेटेड कोई भी ट्रीटमेंट करवाना मेडिकली, अ, तरीके से, तो लोगों लोगों को लगता है कि भारी भरकम उन्हें पैकेज होते हैं या अफोर्डेबल प्राइस में नहीं होते। आपके प्राइजेस क्या रहेंगे, ये बड़ी मेन फोकस रहता है इस पर।
मैम, इसके बारे में हम बहुत प्राइस कॉन्शियस हैं और शुरुआत से ही यही हमारा विजन था कि इसको अफोर्डेबल रखा जाए, because हमारी Jammu सिटी एक छोटी सिटी है रिलेटिवली मेट्रोपॉलिटन के मुकाबले में, लोगों की परचेजिंग पावर भी लिमिटेड है। तो इन सभी प्रोसीजर्स को लाया जाए, उनकी क्वालिटी को बिना कॉम्प्रोमाइज़ किए एक अफोर्डेबल प्राइस पे उस उनको यहाँ लाया जाए, यही हमारा विजन था और ये मिशन था और उसको पूरी तरह से ध्यान में रखा जाता है। आप कहीं भी विद इन द सिटी या आउटसाइड द सिटी अगर कंपेयर करेंगे तो प्राइजेज़ में 30 से 50 परसेंट या कुछ में उससे भी ज़्यादा फ़र्क है।
जी जी।
जी।
तो डॉक्टर साहब, Jammu में ही क्यों सोचा आपने खोलने का? ये ये
because हम Jammu के ही हैं, मतलब Jammu डिवीज़न से हैं, Jammu प्रोविंस से हैं और यहीं पले बड़े हैं। और जब मैं बाहर ट्रेनिंग्स के लिए, फेलोशिप के लिए गया तो मैंने देखा कि बहुत सारी चीज़ें हैं जो अभी लोग यहाँ पे अवेल नहीं कर पाते हैं, बहुत सारे प्रोसीजर्स, तो उनको लाने की एक सोच थी और उसी कोशिश में लगे।
बिल्कुल। डॉक्टर साहब, एक चीज़ और जानना चाहूँगी जो मेन हमारा इम्पोर्टेंट भी जानना, ऐसी चीज़ें जो जिस तरह से हेयर ट्रांसप्लांट करवाते हैं, कोई साइड इफ़ेक्ट इसके या कोई इस तरह की प्रॉब्लम या skin का कोई ट्रीटमेंट करवाते हैं, कोई साइड इफ़ेक्ट इस तरह के होने की संभावना होती है क्या?
हम इसमें जो मेन अनफॉर्चुनेट चीज़ है वो ये है कि ये कॉस्मेटिक में और हेयर के रिलेटेड बहुत सारी जो स्यूडो साइंटिफिक जगहें अनफॉर्चुनेटली ऑपरेट हो रही हैं, जिसकी वजह से जो लोग इसमें प्रॉपरली ट्रेंड नहीं है या क्वालिफाइड नहीं है वो लोग ये चीज़ों में जो है एंटर कर गए हैं, जिसकी वजह से बहुत सारे लोगों को अनफॉर्चुनेटली साइड इफ़ेक्ट्स का सामना करना पड़ता है। बड़ी बार आप सुनते होंगे कि हेयर ट्रांसप्लांट में बड़े बार लोगों की डेथ भी हो जाती है।
बिल्कुल बिल्कुल जी जी बिल्कुल बिल्कुल सर
तो वो सब सेफ्टी कंसर्न ज़्यादातर इस वजह से हैं कि जो अनक्वालिफाइड लोग हैं वो इस फील्ड में आने की वजह से वो प्रॉब्लम हो रही है। तो यहाँ पे आ, मैं खुद हूँ, आई मतलब एक डर्मेटोलॉजिस्ट हूँ।
जी। आपकी सुपरविजन में सारा हो रहा है।
जी हाँ, बिल्कुल।
जी जी
इनफैक्ट मोस्टली जो प्रोसीजर्स होते हैं वो मैं खुद ऑपरेट करता हूँ और इस चीज़ का ध्यान रखा जाता है कि स्टेरिलाइजेशन में या सर्जिकल प्रोसीजर में, टेक्निक में किसी भी तरह की कोई अनसाइंटिफिक प्रैक्टिस को फॉलो ना किया जाए।
जी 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 बिल्कुल।
तो सेफ्टी का उस लिहाज से कोई कंसर्न नहीं है।
डॉक्टर साहब, हेयर ट्रांसप्लांट कब करवाना चाहिए, यानी कब बालों की क्या स्थिति होगी, यानी जिस तरह से लोगों के हेयर फॉल्स होते हैं, हेयर फॉल के करते करते एक ना बिल्कुल बाल जैसा हो जाता है, नहीं गंजापन आ जाता सिर में, तो किन कंडीशन में किस समय ये हेयर ट्रांसप्लांट कराना ज़रूरी है, करा सकते हैं ये चीज़?
देखिए, हम ये केस टू केस डिपेंड करेगा। कुछ लोग ऐसे होते हैं जो बहुत एडवांस ग्रेड बाल्डनेस में चले जाते हैं और वो हेयर ट्रांसप्लांट करवाना चाहते हैं, तो ऐसे कुछ केसेस में हेयर ट्रांसप्लांट एडवाइजेबल नहीं होता बिकॉज़ उतनी आपकी कॉस्मेटिक लुक नहीं आ पाती।
लुक नहीं आता, बिल्कुल
तो ये एक डर्मेटोलॉजिस्ट को, हेयर ट्रांसप्लांट स्पेशलिस्ट को ये देखना पड़ता है हर केस के बेसिस पे कि उनका डोनर रिज़र्व कितना है, कितने बाल अवेलेबल हैं जिनको हम ट्रांसप्लांट कर सकते हैं, रिज़ल्ट कैसा होगा, वो सब हम पेशेंट के साथ case to case basis discuss करके और उसके बाद ही फ़ैसला लेते हैं कि ट्रांसप्लांट किया जाए या कोई और कंजर्वेटिव थेरेपी से इम्प्रूवमेंट आ सकती है।
बिल्कुल। जी जी। जी। डॉक्टर साहब, जो ट्रीटमेंट करवाने के बाद आप मेडिसिन्स भी प्रोवाइड करते हैं यहाँ से, आपने आपके ही से सेंटर से?
जी मैम, हाँ।
जी, तो एक चीज़ और है, आज के दौर में अगर हम भी कहें या बच्चियों को, बहन बेटियां जो भी हमें देख रही बड़ी ही कॉन्शियस रहती हैं अपनी skin को लेकर, तो कई बार होता है प्री मेच्योर एजिंग जो दिखती हैं फेस पर, फाइन लाइंस दिखती हैं, उसके लिए क्या यहाँ पर आप ट्रीटमेंट फेशियल के माध्यम से करते हैं, उसके लिए भी कोई थेरेपी आप यहाँ पे?
उसके लिए मैम मल्टीपल मोडालिटीज़ होती हैं, वो भी पेशेंट टू पेशेंट वेरी करेंगी कि क्या कंडीशन है और उनको के किस तरह का रिज़ल्ट चाहिए, उनकी अफोर्डेबिलिटी क्या है। तो मेडिकल ट्रीटमेंट होता है, फिर पील्स भी होती हैं, उसके बाद एंटी एजिंग ट्रीटमेंट जैसे बोटॉक्स होता है, फिलर्स होता है, हाइड्राफेशियल्स होते हैं और थ्रेड लिफ्ट्स होते हैं।
जी।
मल्टीपल कंजर्वेटिव से लेके सर्जिकल मोडालिटीज़ तक पाई जाती हैं, वो सब कुछ यहाँ अंडर वन रूफ अवेलेबल है।
अवेलेबल है। टाइमिंग क्या रहता है आपके इस सेंटर का, जो Cosmo weave है, इसका क्या रहता है टाइम?
सेंटर तो मैम 11 से 7 बजे तक ओपन रहता है।
खुल सकता है
मैं यहाँ पे थ्री टू सेवन अवेलेबल होता हूँ, तो उसके बीच में कभी भी आके पेशेंट यहाँ कंसल्ट कर सकते हैं।
कंसल्ट। चलिए, धन्यवाद डॉक्टर साहब हमारे साथ। ये थे हमारे साथ डॉक्टर मुबशिर मशकूर मीर जी, जो कि Jammu वासियों के लिए एक खुशखबरी लेकर आए हैं, क्योंकि आप भी जानते हैं और हम भी जानते हैं, खास करके हमारी बहनों बेटियों को, महिलाओं को एक रहता है कि हमारा हम हमेशा जवां दिखे, खूबसूरत दिखे, आकर्षण दिखे और सुंदर दिखे। और आज के दौर में अगर बात करें तो बालों को लेकर हर कोई परेशान है, बच्चों से लेकर बड़ों तक, क्योंकि कहीं ना कहीं हमारा खान पान की वजह से भी ये चीज़ें इफेक्ट करती है, जिसके चलते लोगों में, बच्चों में जल्दी गंजापन। ये सर एक और चीज़, जो वाइट hairs हो जाते हैं छोटी एज में, उसके लिए भी कोई ट्रीटमेंट है?
जी हाँ, इसे साइंटिफिक लैंग्वेज में pre mature greying of hair कहते हैं या कैनाइटिस भी कहा जाता है।
जी जी बिल्कुल।
तो इंडियंस में ऐसा माना जाता है कि 25 साल की उम्र से पहले जिन लोगों में ये ग्रेइंग आ जाती है उसे प्री मेच्योर ग्रेइंग कहा जाता है बाय कन्वेंशन।
हम्म। जी।
तो इसमें बहुत सारे कारण होते हैं, जेनेटिक कारण भी हो सकते हैं, कुछ न्यूट्रिशनल डेफिशिएंसीज़ की वजह से भी हो सकता है, कोई आपकी डाइटरी इम्बैलेंसेस हैं, स्ट्रेस है, आजकल पोल्यूशन और ये सब चीज़ें बहुत आम हो गई हैं।
हम्म। जी जी। जी।
तो इन सब को हम देखते हैं, इवेल्युएट करते हैं कि क्या कारण है, उसको ट्रीट करते हैं और बहुत सारे पेशेंट्स में बहुत अच्छा रिस्पॉन्स भी आता है।
धन्यवाद। एक महत्वपूर्ण जानकारी हमने आप तक लाई ताकि Jammu वासियों की भी पता, हमारे अपने Jammu में एक Cosmo weave centre खुला है, जिसके चलते आप अपनी skin के रिलेटेड या बालों के लिए रिलेटेड किसी भी परेशानी का समाधान डॉक्टर साहब से कर सकते हैं, क्योंकि हर कोई चाहता है आज के दौर में हम सुंदर और आकर्षण दिखे। तो उसके लिए ज़रूर आप इधर एक बार विजिट करें, क्योंकि हम इनका नंबर, फ़ोन नंबर कैप्शन में डाल दें, दे, देंगे। आप ज़रूर एक बार विजिट करके अपनी जो भी समस्या इनसे हल कर सकते हैं। और साथ ही साथ इन्होंने ये भी कहा कि as comparative to other किसी और जगहों में जो ट्रीटमेंट है उससे कई हमें डिस्काउंट भी दे रहे हैं। पर ये ज़रूर कहेंगे कि लोग सोचते थे कहाँ जाए, बाहर दिल्ली जैसे बड़े बड़े शहरों में इस तरह की टेक्नोलॉजी के ट्रीटमेंट होते थे, पर अब आपके अपने Jammu में आपको कहीं जाने की ज़रूरत नहीं है। ज़रूर एक बार आइए Cosmo weave centre में और ज़रूर आपकी परेशानी का समाधान जनाब आपको मिल जाएगा। अपने कमेंट, अपने सुझाव हमें ज़रूर दीजिए। इस वीडियो को जितना हो सके शेयर कीजिए। जुड़े रहिए ऐसे हमारे साथ अगले अपडेट के लिए। जय हिंद, जय भारत।